तो मुख्य परीक्षा का पाठ्यक्रम दो प्रश्न पत्रों में बटा है। प्रथम प्रश्न पत्र आपका 200 अंक का है। यहाँ पर कुछ 40 प्रश्न हैं और ये 40 प्रश्न लिखित प्रवृत्ति के हैं। आपका ऐसा नहीं है टिक मार्क के आप टिक कर दीजिए। लिखित प्रवृत्ति के 40 प्रश्न हैं और इन 40 प्रश्नों में अगर हम लोग देखें तो आप समझ लीजिए कि 10 प्रश्न आपके सामान्य उत्तरीय हैं 125 शब्द में लिखने हैं, प्रत्येक प्रश्न के लिए आपके 10 अंक हैं। पूरी व्यवस्था मैं आपको बता रहा हूँ। 10 प्रश्न आपके लघुत्तरीय प्रवृत्ति के हैं 50 शब्द हैं, छह अंक। और 20 प्रश्न आपके अति लघु उत्तरीय प्रवृत्ति के हैं, जो 25 शब्द में लिखने हैं, दो अंक। जब किसी प्रश्न को हमें 50 शब्दों में लिखना हो और 25 शब्दों में लिखना हो तो उसका कठिनाई स्तर बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि हमें देखना होता है कि वास्तव में जो हम प्रश्न लिख रहे हैं, उन प्रश्नों में 50 शब्दों में और 25 शब्दों में हम कि, कितने शब्दों को लिखें कि यहाँ पर हम अपने इन छह अंकों को और दो अंकों को क्या कर सकें, पूर्ण रूप से प्राप्त कर सके। और यहीं पर इस परीक्षा का लेवल ऑफ़ डिफिकल्टी बढ़ जाता है। यहाँ पर आपको एक अनुभवी टीचरों की टीम की ज़रूरत है, जिन्होंने मुख्य परीक्षा को इससे पहले पढ़ाया हो। इसीलिए आपने इस टीम में देखा कि लगभग लगभग उसमें टीचर ऐसे हैं ऊपर की कतार में जो मुख्य परीक्षा को लगातार पढ़ाते रहे हैं सिविल सर्विसेज़ के लिए। इसीलिए उन अध्यापकों को शामिल किया गया है कि बेहतर तैयारी पहले दिन से आपको इसकी कराई जा सके। ठीक है?